नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मोगरा बेला की विंटर में केयर कैसे करें, विंटर में इसमें कौन-कौन से कार्य करें, इस पर बात करेंगे। दोस्तों, अगर मोगरा की विंटर में सही से केयर कर ली जाए तो विंटर ख़त्म होते ही तुरंत इसमें न्यू ग्रोथ दिखने लगती है। तुरंत यह डोरमेंसी से बाहर आ जाता है और डोरमेंसी के अगले एक महीने में इस पर फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाती है। इसके लिए ज़रूरी है कि इसकी विंटर में सही से केयर की जाए। मेरे मोगरा के पौधे में मार्च महीने से फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है और मार्च से लेकर जुलाई तक मुझे चार से पाँच बार तक फ्लावरिंग देखने को मिल जाती है। मेरे मोगरा के पौधे में एक साथ कितने सारे फूल खिलते हैं वो आप अभी इस वीडियो में देख सकते हैं। काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि मेरा यह मोगरा बेला का पौधा इतना घना कैसे है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि सही से पॉटिंग मिक्स बनाकर इसकी सही से रिपोर्टिंग की जाए, जिसमें पर्याप्त न्यूट्रिशन होने के साथ साथ वो मॉइस्चर नमी भी होल्ड करे, तो इसकी ग्रोथ देखने लायक होती है। काफ़ी सारे बेसल शूट्स निकल कर आते हैं और कुछ ही महीनों में मोगरा बेला का पौधा पूरे गमले में भर जाता है। यह जो मोगरा बेला का पौधा आप अभी देख रहे हैं, इसे मैंने कलम से ग्रो किया है और अभी इसकी एज मात्र डेढ़ साल की ही है और इतने कम समय में यह इतना घना हो गया है। मोगरा बेला की कटिंग रिपोर्टिंग सभी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की हुई है, वो वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं और वो प्रोसेस आप स्प्रिंग सीजन में कर सकते हैं। अभी विंटर में इस पर कौन-कौन से कार्य करने हैं उस पर अब बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको गमले की टॉप लेयर की मिट्टी कुछ गहराई तक निकाल लेनी है। जड़ें ऊपर से हल्की हल्की दिखनी चाहिए, जिससे हम जो खाद इसमें डालेंगे तो जड़ें खाद के संपर्क में डायरेक्ट आ जाए, इससे जड़ों को ज़्यादा गर्माहट मिलेगी। यहाँ मैंने गोबर की खाद ली हुई है, यह अच्छी तरह से सड़ी हुई और धूप में सूखी हुई है। इसे टॉप लेयर में डालकर उसी मिट्टी से कवर कर देंगे जिसे हमने गमले से बाहर निकाला था। इसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस में एक्स्ट्रा केयर पर बात कर लेते हैं। अगर आपने मोगरा की रिपोर्टिंग मेरे बताए अनुसार की हुई है और आपका मोगरा भी मेरे मोगरा की ही तरह काफ़ी घना है तो यहाँ पर मल्चिंग को आप स्किप कर सकते हैं। ठंड ज़्यादा बढ़ने पर मोगरा अपनी कुछ पत्तियों को गिरा ज़रूर देता है, लेकिन यह मरता नहीं है। यह काफ़ी हार्डी वैरायटी का होता है। लेकिन अगर आप बिगनर्स हैं तो ज़रूर आप मल्चिंग करें, जिसमें आप नारियल के छिलके को ले सकते हैं। यह ईजिली अवेलेबल भी हो जाती है। इसे आपको छोटे पीस में कट करके या ऐसे भी लंबी लंबी आप मल्चिंग कर सकते हैं। स्टार्ट में हमने गोबर की खाद डाली थी, क्योंकि वो भी काफ़ी गर्म नेचर की होती है। इसके बाद ऊपर मल्चिंग कर देने से मोगरा की जड़ों को और तने को पूरी तरह से ठंड में राहत मिल जाएगी। जड़ और तनों को हमेशा गर्माहट मिलती रहेगी। यह दो प्रोसेस मोगरा के पौधे में कर लेने के बाद एक बार वाटरिंग करने पर काफ़ी दिनों तक इसमें नमी बनी रहेगी। ठंड में बार-बार पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद इसे फुल सनलाइट वाली जगह पर प्लेस कर देंगे।
मोगरा को चाहे ठंडी, गर्मी हो या बरसात, हमेशा फुल सनलाइट वाले जगह पर ही ग्रो करना है। और अगर पॉसिबल हो तो शाम को प्लास्टिक से कवर कर दें, जिससे रात को जो ओस की बूंदें गिरती हैं उससे यह बची रह सके। हालांकि यह भी ऑप्शनल है, यह भी एक्स्ट्रा केयर ही है। इसे आप कर लेते हैं तो बहुत अच्छा होगा, अन्यथा ऐसे भी मोगरा इजीली विंटर में सर्वाइव कर जाता है। दोस्तों, यह दोनों प्रोसेस कर लेने के बाद, यानी गोबर की खाद और मल्चिंग कर लेने के बाद, पूरे विंटर भर इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। बस आपको इसे ठंड से बचाना है। शाम शाम को आप इसे प्लास्टिक से कवर करके रखें। बाकी पूरे विंटर भर आपको इसमें कोई भी खाद, फर्टिलाइज़र वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। बस ज़रूरत पड़ने पर आपको इसमें वाटरिंग करनी है, बाकी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। यह वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.